देखिए, इस बार दुर्ग ग्रामीण की जनता ने बेहतर ही एक रिस्पांस दिया है आम आदमी पार्टी के प्रत्याशी के रूप में मुझे। बीजेपी के जहाँ तक की जनसंपर्क की बात करें तो बीजेपी ने ही अभी इस बार ज़मीन पे तो कांग्रेस को भी उतरना पड़ा है। अभी तक गाड़ियों में हाथ हिलाते हुए निकल जाया करते थे, लेकिन इस बार पैदल चलना पड़ रहा है उन्हें भी और चलना पड़ेगा।
नमस्कार दर्शकों, विधानसभा चुनाव मतदान को आज से सिर्फ सात दिन बचे हैं। ऐसे में मतदाताओं को जितना रुझाने प्रत्याशियों का जनसंपर्क हो या प्रचार जोरों पर है, वैसे ही मतदाता भी काफ़ी जागरूक नजर आ रहे हैं। और एक छोटी सी कहावत कहना चाहूँगी कि शादी बोलती है करके देख, मकान बोलता है बना के देख, और चुनाव कहता है लड़ कर देख। ये सिर्फ एक जुमला है जो आमतौर पर हम बोलचाल में यूज़ करते हैं, लेकिन सच कहें तो प्रत्याशियों का जो जनसंपर्क है, उनकी मेहनत है, मतदाताओं को जनसंपर्क बढ़ाकर उनको अपने फेवर में करना, उनको विकास कार्यों को लेकर उनको जागरूक करना, ये सब मतदाता तो कर ही रहे हैं। इस वक्त हम जहाँ बैठे हैं आम आदमी पार्टी से दुर्ग ग्रामीण प्रत्याशी संजीत विश्वकर्मा जी यहाँ बता दें उनका जनसंपर्क लगातार जारी है। अभी अभी वो जनसंपर्क से ही तुरंत लौटे हैं। हमने उनके कार्यालय पहुंचकर उनको थोड़ा जानना चाहा कि कैसा प्रचार चल रहा है। सर बताएंगे, आपका लगातार जनसंपर्क जारी है, कैसा प्रतिसाद लोगों का मिल रहा है?
और देखिए, बहुत ही बेहतर लोगों का रिस्पांस है। लोग देखते ही बहुत ही सहज आम आदमी पार्टी के को स्वीकार कर रहे हैं, क्योंकि आम आदमी पार्टी का कार्य लोगों को पता है। सिर्फ दस सालों के अंदर में आम आदमी पार्टी ने अपनी पहचान काम के दम पर बनाया। हमारी पार्टी में सिर्फ हम काम की बात करते हैं, जनहित की बात करते हैं, लोगों के हित में और क्या बेहतर कर सकते हैं इस बात की हम तैयारी लगातार करते हैं। और इसी प्रकार से अब लोगों ने जहाँ तक कि एक बेहतर दुर्ग ग्रामीण विधानसभा में आम आदमी पार्टी को पहचान लिया है, मौका इस बार ज़रूर मिलेगा।
देखा जाए तो ये दुर्ग ग्रामीण जो क्षेत्र है कभी विकास कार्यों में अछूता रहा था। दुर्ग नगर यहाँ जो नगर निगम ग्रामीण का जो बना है उसके बाद तेज़ी आई, ऐसा क्षेत्रवासियों का कहना है। और किन किन बातों को प्राथमिकता से आप लोगों के हित के लिए करेंगे?
देखिए, जहाँ तक कि आ, मैं आपको जानकारी के लिए बताना चाहूँगा, दुर्ग ग्रामीण विधानसभा क्षेत्र में विकास कार्य की जो बात करें तो रिसाली नगर निगम क्षेत्र भी इसी विधानसभा में आता है, जहाँ पे विकास कार्य का हमेशा ढोल पीटा जाता है कि ढेर सारे विकास कार्य कर दिए, ढेर सारे कर दिए। एक भी ऐसा काम बता दें, एक भी ऐसा वार्ड बता दें जहाँ पे उन्होंने एक ऐसा काम कर दिया हो जहाँ पे कि ढाई सौ करोड़ रुपए गिनती कराया जाता है। कहीं कहीं पे तो मैंने साढ़े तीन सौ करोड़ रुपए भी लिखा हुआ देखा है।
अगर साढ़े तीन सौ करोड़ रुपए से चालीस वार्डों में डिवाइड भी किया जाए तो लगभग लगभग अस्सी करोड़ से ऊपर, यानी लगभग सौ करोड़ ही पकड़ लीजिए मोटा मोटी। एक वार्ड में अगर सौ करोड़ खर्च होगा तो कम से कम विकास दिखेगा तो कहीं ना कहीं। विकास हुआ कहाँ पे? नेताओं की जेब में विकास हुआ होगा तो बात अलग है, बाकी ग्राउंड पे कहीं पे नहीं है।
भारतीय जनता पार्टी के जो प्रत्याशी हैं उनका भी सघन जनसंपर्क जारी है, आमना सामना भी कभी हो जाता है प्रत्याशियों में अक्सर। ऐसे में जो लोगों का रुझान है वो किस तरह ओर भागता है? जैसे लोग मतदाता हैं, आधे उधर आधे इधर, या उनका रुझान कैसा नजर आता है?
देखिए, इस बार दुर्ग ग्रामीण की जनता ने बेहतर ही एक रिस्पांस दिया है आम आदमी पार्टी के प्रत्याशी के रूप में मुझे। बीजेपी के जहाँ तक की जनसंपर्क की बात करें तो बीजेपी ने ही अभी इस बार ज़मीन पे तो कांग्रेस को भी उतरना पड़ा है। अभी तक गाड़ियों में हाथ हिलाते हुए निकल जाया करते थे, लेकिन इस बार पैदल चलना पड़ रहा है उन्हें भी और चलना पड़ेगा, क्योंकि हमने हर घर जाने का प्रयास किया। ऐसा कोई भी घर हमने कोशिश नहीं किया कि जो छूट जाए हमसे। पिछले दो साल से लगातार मैं जनसंपर्क कर रहा हूँ, लोगों से मिला हूँ, लोगों से लगातार अपील किया हूँ कि आप लोग जागरूक हों, अपनी मर्जी से वोट करें, जो काम कर सकता है उसे चुनें। ये हमने लगातार बताने का प्रयास किया और कहीं किसी हद तक बहुत ही बेहतर ये अनुभव हमें भी लग रहा है कि हम सफल हुए हैं इस मामले में कि लोग जागरूक हो चुके हैं।
लगातार देखा जा रहा है दोनों ही राष्ट्रीय पार्टियों के जो स्टार प्रचारक कह लें, हाल ही में दिग्गज केंद्रीय मंत्री आके गए हैं यहाँ पे दोनों ही पार्टियों के। और ऐसे में जो आपके संस्थापक हैं या कह लें जो आला कमान है उन आप पार्टी की, उनका यहाँ आना बनता था या नहीं?
नहीं, देखिए, आपको मैं बता दूँ कि आम आदमी पार्टी को अपने प्रत्याशियों के ऊपर पूरा भरोसा है। विधानसभा चुनाव चूँकि मैं लड़ रहा हूँ तो उन्हें पूरी पूर्ण रूप से विश्वास है कि हम विधानसभा में कहीं कमज़ोर नहीं है। और ये तो हमारे लिए बड़ी खुशी की बात है कि इनके दो दो बड़े अपने आप को नेशनल बड़ी पार्टियाँ कहने वाले लोग इतना डरे हुए हैं कि इनको मंत्रियों को बुलाकर अपने आ, कहना चाहिए कि देश के प्रमुख नेताओं को बुलाकर इन्हें सभा करानी पड़ रही है। तो ये कहीं ना कहीं दर्शाता है कि इस बार आम आदमी पार्टी का प्रत्याशी काफ़ी मजबूत है।
अभी सात दिन बचे हैं, इस दौरान के लिए मतदाताओं को क्या कहना चाहेंगी?
देखिए, मैं जैसा कि लोगों के बीच जाकर हमेशा यही बोलता हूँ कि आप लोग अपने मर्जी से प्रत्याशी चुनें, अपनी मर्जी से वोट करें। वोटिंग मशीन में कोई नहीं देखने जाता कि किसने किस व्यक्ति को वोट दिया है, ना कोई आपकी उंगली पकड़कर किसी बटन के ऊपर क्लिक करवाता है। तो आप सभी से यही निवेदन है कि अपनी मर्जी से एक ऐसा प्रत्याशी चुने जो आपके विधानसभा क्षेत्र में विकास कार्यों को आपकी मर्जी के अनुसार, आपके अनुसार, आपके जर, आपके हित में करके दिखाए।
आपको बहुत कम समय मिला तैयारियों के लिए, क्या कहना चाहेंगे?
आ, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। लगभग जनसंपर्क हमारा बेहतर था और हम लगातार दो साल से जनता के बीच बने हुए थे, तो इतना कुछ खास फ़र्क नहीं पड़ा। लेकिन निश्चित ही मैं पहली बार चुनाव लड़ रहा हूँ तो थोड़ी कठिनाइयों का सामना तो करना पड़ता है, क्योंकि इन्होंने जो और दिग्गज पार्टियों का नाम लिया आपने, उन्होंने लगभग कहीं ना कहीं युवाओं का एक आ, आदत जो कहना चाहिए कि उनकी एक लत जो है ख़राब कर रखी है कि लोगों को शराब की, पैसे की आदत पड़ी हुई है, जिसे हम कहीं ना कहीं दूर करने में थोड़ा समय तो लगेगा, लेकिन निश्चित हमारे बीच उससे भी बेहतर लोग जो लोग कि इन सारी चीज़ों से दूर रहते हैं और बड़ी ही ईमानदारी से हमारे साथ जुड़े हुए हैं, लगातार काम कर रहे हैं वो लोग।
आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
जी, आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद और सारे मतदाताओं साथियों को अग्रिम दिवाली की बधाई देता हूँ। कल आने वाले धनतेरस की ढेर सारी शुभकामनाएं देता हूँ। इसी के साथ मैं आप सभी से पुनः अपील करूँगा कि अपनी मर्जी से वोट करें।
तो दर्शकों, ये थे दुर्ग ग्रामीण विधानसभा से आम आदमी पार्टी प्रत्याशी संजीव विश्वकर्मा। लगातार इनका जनसंपर्क जो है लोगों के बीच जाकर मतदाताओं के बीच जारी है। आने वाले सात दिनों में भी इनका सघन जनसंपर्क जारी रहेगा। कई सारे ऐसे मुद्दे हैं जो क्षेत्रवासियों की मांग है या कहना चाहिए विकास के मुद्दे हैं जो प्रमुखता से उन्हें उठाते हुए चुनावी मैदान में हैं और लगातार हमारे साथ बने रहिए और लगातार देखते रहिए ग्रैंड ACN news. नमस्कार।